हेलो, इस वीडियो में आज हम HTML document structure के बारे में जानेंगे। ये HTML का document structure है। सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है HTML, इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है हेड, इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है टाइटल, ये टाइटल दिया, इसके बाद ये टाइटल को बंद किया। बंद करने के बाद ये हेड यहाँ पे ऊपर ओपन था, इसको हेड को यहाँ पे बंद किया। बंद करने के बाद यहाँ पे लिखा हुआ है बॉडी। तो यहाँ पे बॉडी में जितना भी लिखने का काम हम करते हैं बॉडी के अंदर करते हैं। इसके बाद ये बॉडी को बंद किया हुआ है और सबसे लास्ट में हमने HTML को बंद किया हुआ है। तो ये HTML का document structure है। इसको हम डिटेल में आगे जानेंगे। एक basic HTML document structure tag से मिलकर बनता है। तो यहाँ पे सबसे पहला टैग है HTML tag, इसके बाद है हेड टैग, इसके बाद है टाइटल टैग, इसके बाद है बॉडी टैग। इन सभी को हम यहाँ पे डिटेल में जानेंगे कि ये टैग क्या काम करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे दिया गया है HTML tag. HTML element HTML page का रूट एलिमेंट होता है। ओपनिंग HTML tag ये ओपनिंग टैग है और क्लोजिंग HTML tag ये क्लोजिंग HTML tag है के बीच में ही अन्य HTML tag को लिखा जाता है। HTML element browser को बताता है कि वेब पेज HTML की फॉर्मेट में है, तो ये HTML tag है। इसके बाद हम जानेंगे हेड टैग के बारे में। इस टैग का उपयोग वेब पेज के बारे में जानकारी के लिए किया जाता है। जो हेड टैग से शुरू होता है ये ओपनिंग हेड टैग है और हेड टैग से अंत होता है और ये क्लोजिंग हेड टैग है। हेड टैग ये HTML document पर सिर्फ एक बार ही दिया जाता है। हेड टैग को HTML tag के बाद और बॉडी टैग से पहले दिया जाता है। इसके बाद है टाइटल टैग। टाइटल टैग के द्वारा HTML document का टाइटल लिखा जाता है। डॉक्यूमेंट टाइटल ब्राउज़र विंडो में दिखाई देता है। टाइटल को हेड के अंदर लिखा जाता है, जो टाइटल से शुरू होता है और टाइटल टैग से अंत होता है। ये टाइटल का ओपनिंग टैग है और ये टाइटल का क्लोजिंग टैग है, तो ये टाइटल टैग है। बॉडी टैग एक वेब पेज का जो भाग हमें ब्राउज़र विंडो में दिखाई देता है वो सब कुछ बॉडी टैग में लिखा जाता है। जो बॉडी से शुरू होता है ये ओपनिंग टैग है बॉडी का और बॉडी टैग से अंत होता है ये क्लोजिंग टैग है बॉडी टैग का। बॉडी टैग एक HTML document का मेन कंटेनर होता है। Page heading, paragraphs, sub heading को बॉडी एलिमेंट के अंदर ही लिखा जाता है। ग्राफिक्स, मल्टीमीडिया फाइल्स या अन्य कोई भी जानकारी जो आप यूज़र को दिखाना चाहते हैं इसी एलिमेंट के अंदर लिखी जाती है। तो ये बॉडी टैग है। तो ये सभी टैग जो हैं ये कंटेनर टैग है, जिनका ओपनिंग टैग भी होता है और क्लोजिंग टैग भी होता है। तो इस वीडियो में हमने HTML document structure के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल.